Moral Vision Kids। ये तो Abdul Bari है, ये तो अच्छा बच्चा है, ये दुआएं सीखता है, अच्छी बातें बताता है। आओ सीखे Abdul Bari के संग।
भाई जल्दी चलो, हमें देर हो रही है, सभी इंतजार करेंगे।
हाँ बस आ रहा हूँ युसरा। तुम कैसे इतनी जल्दी तैयार हो जाती हो?
लो कर लो बात, भले तैयार होने में भी कोई वक्त लगाता है।
हाँ हाँ, तुम तो अपने काम में बहुत फास्ट हो। आओ देखे, सरफराज आने वाले थे साथ में जाने के लिए।
और वो आ गए। अस्सलाम वालेकुम सरफराज भाई।
वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो युसरा, यूसुफ?
अल्हम्दुलिल्लाह, हम ठीक हैं।
नवेद नहीं आए?
वो अगले चौराहे पर मिलेंगे, आओ हम चले।
अंशरा आपा ने कितने बजे बुलाए थे?
तुम्हें तो कुछ याद ही नहीं रहता, हमें तो ग्यारह बजे पहुंचना था।
हाँ, अंशरा आपा चाहते थे कि हम सभी को रमजान के ताल्लुक से कुछ बताया जाए, इसीलिए उन्होंने हम सभी को बुलाए हैं।
वो रहे नवेद।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
मैं भी बस अभी आया हूँ, चलो जल्दी से चले।
हाँ जल्दी तो करना ही होगा, आप सभी तो मूंगी की तरह चल रहे हो।
और तुम युसरा बिल्कुल टोटा इसकी तरह।
नहीं, मैं तो तेज ही चल रही हूँ, बिल्कुल चीता की तरह।
<laughs>
आखिर ये लोग आने में इतनी देर क्यों कर रहे हैं? हमेशा लेट होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ रह गए थे? मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ।
हम तो वक्त पर ही आए हैं ना Abdul Bari.
वक्त पर? हाँ, ग्यारह बजे बोले थे ना आपा ने।
और देखो हम तो पहले ही पहुँच गए, वैसे और जल्दी आ जाते अगर भाई देर न करते।
ओह, दरअसल रमजान के आने की खुशी से मैं बहुत एक्साइटेड हो गया हूँ, इसीलिए जल्दी कर रहा हूँ।
हमें भी इंतजार है।
और हम सबका इंतजार कल या परसों खत्म हो जाएगा। हम्म, आओ बैठे, आपा भी आते ही होंगे। वो रहे, आपा तो आ भी गए।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
कैसे हो आप सभी लोग?
अल्हम्दुलिल्लाह, हम ठीक है।
आमीना नहीं आए? मैंने उन्हें भी बुलाई थी।
अस्सलाम वालेकुम अंशरा, माफ़ करना मुझे थोड़ी देर हो गई।
वालेकुम अस्सलाम। नहीं आमीना, माफ़ी ना मांगो, तुम वक्त पर आए हो, आओ बैठे।
ओह, मुझे लगा शायद लेट हो गई।
तो हम आपस में मिल रहे हैं माह रमज़ान का इस्तकबाल करने के लिए। चलो बताओ, और कौन सा महीना कहते हैं रमज़ान के महीने को?
रहमतों का महीना।
माशाअल्लाह, और
quran का महीना।
हाँ, ये quran का महीना भी है क्योंकि रमज़ान के महीने में quran का नुज़ूल हुआ। और बताओ।
मगफिरत का महीना भी कह सकते हैं ना?
अच्छे काम की प्रैक्टिस का महीना भी कह सकते हैं ना?
ओह माशाअल्लाह युसरा, तुम्हें कैसे मालूम ये?
अम्मी ने बताया है।
ठीक है, हम सभी को मालूम है इस महीने में हम क्या करते हैं।
हाँ आपा, इस महीने में हम रोज़ा रखते हैं।
बहुत अच्छे। अब कौन बताएगा रोज़े को quran में क्या कहा गया है?
सियाम।
सही बोले। आओ हम quran की आयतों को पढ़ते हैं और समझते हैं जो इसके ताल्लुक से है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिब अलैकुमुस सियामु कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ये सूरह बकर की 183 आयत है, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह की तुमसे पहले के लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन सको।
क्या मतलब है मुत्तकी के?
मैं बताऊँ आपा?
हाँ हाँ कहो।
मुत्तकी मतलब तकवे वाले। इससे मतलब ये है कि हम तकवा हासिल कर सके।
तकवा?
हाँ तकवा।
तकवा क्या होता है आपा?
तकवा मतलब?
मैं बताऊँ आपा?
आ, ठीक है बताओ।
तकवे की मिसाल ऐसी है जैसे हम किसी कांटेदार झाड़ियों के बीच में से गुजर रहे हो, तब जैसे हम अपने आप को, अपने कपड़ों को उन कांटों से बचाते हुए वहाँ से गुजरेंगे, ठीक उसी तरह हमें अपनी ज़िंदगी में इस दुनिया की बुराइयों से खुद को, अपने किरदार को बचाते हुए गुजरना है।
बिल्कुल। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने तकवे के ताल्लुक से इस तरह मिसाल देते हुए कहा, जहां उन्होंने कांटों को दुनिया की तमाम बुराइयों से जोड़ा है और कपड़ों से मुराद हमारे किरदार, अखलाक, दिल, दिमाग और पूरे जिस्म से है।
लेकिन आपा दादा जान तो बता रहे थे कि ये मिसाल दरअसल उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब उबई रज़ियल्लाहु अन्हु से सवाल पूछे थे कि तकवा क्या है, तब हज़रत उबई इब्ने काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस मिसाल को दिए थे।
हम्म, अलग अलग जगहों पर कुछ अलग रिवायात पाई जाती हैं। बहरहाल हमें इस बात से ये लेना चाहिए कि इस बड़े महीने में हम अपने अंदर तकवा हासिल करें। अच्छा, कौन बताएगा मुझे दुनिया में कौन सी चीज़ें हैं जो कांटों के मानिंद है इस मिसाल में?
जलन, हसद, झूठ बोलना, बुरी बातें करना,
बेशर्मी, बेहयाई, बुरा करना, बुरा देखना, बुरा सुनना,
लालच, नफ्स के बुरे ख्वाहिशें, ये भी तो तकवे को तबाह कर देते हैं ना?
बिल्कुल। तो हमें भी अगर इनमें से कोई बुराई पाई जाती हो तो हमें इस महीने की प्रैक्टिस से खुद को इन चीज़ों से बचाते हुए निकलना है, जैसे कि हम अपने कपड़ों को कांटेदार झाड़ियों से बचाते और तकवा हासिल करते।
इंशाअल्लाह आपा।
तो तकवा ये है कि हम अपने अंदर से ऐसी हर चीज़ों को मिटा दे जो हमें अल्लाह से, अल्लाह की याद से दूर करती हो।
देखना, मैं तो पूरे रोजे रखूंगी और तकवा को हासिल करके ही रहूंगी।
तीसरा तो सबसे ज्यादा मुत्तकी बन जाएगी। <laughs>
तो हम सभी मुत्तकी यानी परहेजगार बनेंगे इंशाअल्लाह।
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 मैंने तो अपनी लिस्ट भी बना दिया हूँ आपा।
किस चीज़ का लिस्ट नवेद?
अब रमज़ान का महीना है तो लिस्ट इफ्तारी की बनेगी ना, इसीलिए मैंने पहले ही से रोज़ाना इफ्तारी में क्या बनाना है लिख दिया हूँ। अब मैं अम्मी को दूंगा, लेकिन पता नहीं अम्मी बनाएंगे या डांटेंगे।
डांट ही मिलेगी तुम्हें नवेद। रमज़ान का महीना खाने पीने का महीना थोड़ी ही है, बल्कि खाने पीने से रुकने का महीना है, परहेज करने का महीना।
साल में एक ही महीना तो आता है जहाँ हम इफ्तारी में तरह तरह के डिशेस खाते पीते हैं। हर जगह बाजार में धुआं, खुशबू।
बाजार का तो नाम ही ना लो, दोपहर बाद तो बाजार जाना ही नहीं चाहिए। खामोखा खुशबू वगैरह से भूखे पेट का हर चीज़ खा लेने का दिल होता है, जबकि इफ्तारी में सब रह जाता है और फेंकने में चले जाता है।
आहा, तुम दोनों तो इस बात पर बहस करने लगे। देखो, हम जब इफ्तारी करते हैं तो ठीक है, ये जायज़ है कि इफ्तारी में कुछ बना ले, लेकिन बेहतर है कि उस वक्त दुआओं और इबादत में लगाए, ना कि सिर्फ खाने पीने की तैयारी में। बाकी जिसे जैसा मिले खा ले। बस इस बात को ध्यान में रखना कि रमज़ान भूख प्यास को महसूस करने का महीना है, जहां हम ज़्यादा अल्लाह से करीब हो सकते हैं और साथ ही इस भूख की तकलीफ़ का एहसास करके हमें दूसरे ज़रूरतमंदों, मसाकिन का ख्याल रखना चाहिए।
तब तो मैं भी इस रमज़ान में जो सामने होगा वो खाऊंगा, कोई डिमांड नहीं करूंगा।
मेरे घर में भी इफ्तारी उतना ही होता है जिससे कि हम रोज़ा खोल सके और फिर कुछ देर बाद हम थोड़ा सा खाना खा लेते हैं।
मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि हम इफ्तारी को लेकर क्यों बहस कर रहे हैं, जबकि हमें तो तकवा हासिल करना है ना।
माशाअल्लाह युसरा, ये तुमने बड़ी पते की बात कही। वाकई में हमें लिस्ट तो बनाना चाहिए, लेकिन इस महीने में हमारा शेड्यूल कैसा हो इस बात की। इस महीने में हम अपने अंदर से अगर कोई बुराई है तो उसे निकाल फेंके, इस बात की लिस्ट। इस महीने में हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करेंगे, कैसे नवाफिल भी ज़्यादा करेंगे, इन बातों की लिस्ट।
हाँ अंशरा, मैंने तो पूरे महीने का टाइम टेबल बना ली हूँ।
ठीक है आपा, हम भी आज ही अपना टाइम टेबल सेट कर देंगे ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और अच्छे काम में वक्त दे सके।
बहुत अच्छे, तो ठीक है, अब हम सब अपने अपने घर जाते हैं और तैयारी करते हैं रमज़ान की।
ठीक है आपा, मैं भी ऐसा ही करूँगा।
जज़ाकल्लाह खैर आपा, आपने हमारी इस साल भी याद दहानी करा दिए। अब हम चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
अच्छी बातें बताता है।